नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। ओमिक्रोन के एक और नए वेरिएंट बी ए फोर। देश के अलग अलग राज्यों में कोरोना संक्रमण के घटते बढ़ते मामलों के बीच कोरोना की चौथी लहर का खतरा बरकरार है। इस बीच जीनोम रिसर्च करने वाली संस्थान ने ओमिक्रोन के एक नए वेरिएंट बी ए फोर की पुष्टि की है। इससे स्वास्थ्य विशेषज्ञों की चिंता बढ़ गई है। भारत में ओमिक्रोन और डेल्टा के मेल से बने नए नए वेरिएंट पकड़ में आने से इसके फिर से व्याप्त फैलाव संभावना बनी हुई है। रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस के ओमिक्रोन आधारित बी ए फोर और बी ए फाइव वेरिएंट की पुष्टि की गई है। इसके खास लक्षणों में सिर दर्द, नाक बहना, गले में खराश और उल्टी के साथ पेट दर्द शामिल है। मौसम विभाग ने 23 और 24 मई को राज्य के कुछ स्थानों पर हल्के से मध्य दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। वहीं 25 और 26 मई को राज्य के उत्तर पश्चिमी पलामू, गढ़वा, चतरा, कोडरमा, लातेहार, लोहरदगा जिले तथा दक्षिणी पश्चिमी भागों में कहीं-कहीं हल्के दर्ज की बारिश की संभावना जताई है। इसके अलावा 27 और 28 मई को राज्य में कहीं-कहीं हल्के से मध्य दर्ज की बारिश का पूर्वानुमान लगाया गया है। Jharkhand में प्राथमिक विद्यालयों में 30 तो प्लस टू में 55 छात्रों पर एक शिक्षक। राज्य में कक्षा बढ़ने के साथ साथ प्रति शिक्षक विद्यार्थियों का अनुपात बढ़ता जाता है। राज्य में प्राथमिक कक्षा में जहां 30 छात्र पर एक शिक्षक हैं, वहीं प्लस टू विद्यालयों में 55 छात्र पर एक शिक्षक। प्राथमिक से लेकर प्लस टू स्तर तक में राष्ट्रीय औसत की तुलना में Jharkhand में प्रति शिक्षक छात्र की संख्या अधिक है। यह खुलासा केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय द्वारा वर्ष 2020-21 की जारी रिपोर्ट में हुआ है। इनके अनुसार Jharkhand में कक्षा एक से पाँच में तीस छात्र पर एक शिक्षक, वहीं कक्षा छः से आठ में तेईस छात्र पर एक शिक्षक और कक्षा नौवीं व दसवीं में तैंतीस छात्र पर एक शिक्षक हैं। वहीं कक्षा ग्यारहवीं और बारहवीं में पचपन छात्र पर एक शिक्षक हैं। गुमला में ट्रक चालकों ने बॉक्साइट ढुलाई किया ठप। गुमला जिला अंतर्गत बिशुनपुर प्रखंड स्थित गुरदरी बॉक्साइट माइंस में तीन दिनों से बॉक्साइट ढुलाई ठप है। ट्रक चालक बॉक्साइट का उठाव नहीं कर रहे हैं। शुक्रवार से ही हिंडाल्को प्रबंधन की मनमर्जी के खिलाफ ट्रक चालकों ने कांटा घर के समीप सैकड़ों बॉक्साइट ट्रक खड़े कर बॉक्साइट ढुलाई का कार्य पूरी तरह से ठप कर दिया है और अपनी मांगों को लेकर कांटा घर के समीप पिछले तीन दिनों से डटे हुए हैं। नक्सल प्रभावित क्षेत्र के मतदान केंद्र पहुंचे रांची एसएसपी। Jharkhand पंचायत चुनाव शांतिपूर्ण कराने को लेकर रांची एसएसपी सुरेंद्र झा बुलेट से नक्सल प्रभावित क्षेत्र के मतदान केंद्र पहुंचे। श्री झा रविवार को नामकुम थाना से डीएसपी मुख्यालय प्रथम नीरज कुमार, थाना प्रभारी इंस्पेक्टर सुनील कुमार तिवारी, जिला बल एवं सीआरपीएफ के जवानों के साथ अति संवेदनशील बूथों का जायजा लेने पहुंचे। इस दौरान जहां ग्रामीणों को बेखौफ होकर वोटिंग करने की अपील की, वहीं सुरक्षा व्यवस्था, फोर्स मूवमेंट, आरओपी की जानकारी लेते हुए पुलिस अधिकारियों को कई आवश्यक दिशा निर्देश भी दिए। बता दें कि नामकुम प्रखंड में तीसरे चरण में 24 मई को वोटिंग है। हजारीबाग में चार अवैध पत्थर खदान में छापेमारी। Jharkhand में बढ़ते अवैध खनन के खिलाफ मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के कड़े निर्देश का असर हजारीबाग में देखने को मिला है। जिला प्रशासन की ओर से इचाक के रुद गाँव में अवैध रूप से संचालित चार पत्थर खदान में छापेमारी कर भारी मात्रा में खनन सामग्री एवं विस्फोटक पदार्थ को जब्त किया गया है। हालाँकि इस दौरान अवैध खनन कार्य में लगे संचालक समेत अन्य भागने में सफल रहे। वहीं चार लोगों के खिलाफ इचाक थाना में मामला दर्ज किया गया है। पाकुड़ जिले की स्कूली छात्रा से मारपीट का वीडियो वायरल। Jharkhand के पाकुड़ जिले से एक स्कूली छात्रा से मारपीट का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। सीएम हेमंत सोरेन ने इस मामले पर अब संज्ञान लिया है। इसे रजनी मुर्मू ने अपने ट्विटर हैंडल पर शेयर करते हुए मंत्री आलमगीर आलम को टैग किया, जिसमें उन्होंने लिखा कि एक लड़का एक आदिवासी लड़की को बुरी तरह से मार रहा है और दूसरे लोग इस घटना की वीडियो बना रहे हैं। जानकारी के मुताबिक लड़की संत स्टेनलिस स्कूल पाकुड़ में पढ़ती है और लड़का रोलामारा गाँव के महेशपुर ब्लॉक का रहने वाला है। आपको बता दें कि आदिवासी महिलाओं पर हो रहे अत्याचार की हिंसा वीडियो इस तरह सोशल मीडिया पर अमूमन आते रहते हैं। Jharkhand में तूफान आने वाला लगता है निशिकांत दुबे। भ्रष्टाचार के संगीन आरोपों में गिरफ्तार राज्य की खनन सचिव आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल प्रकरण में Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन पर बेहद आक्रामक तरीके से निशाना साध रहे भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे ने रविवार देर रात को ट्वीट कर एटम बम फोड़ दिया है। उन्होंने तूफान से जोड़कर बहुत सधी हुई पंक्तियाँ यह लिखी है, जिसके कई मायने निकाले जा सकते हैं। इसे Jharkhand के सियासी संकट और ताज़ा राजनीतिक हालात से भी जोड़कर देखा जा रहा है। संभवतः निशिकांत के इस ट्वीट में आने वाले दिनों में कुछ बड़ा हंगामेदार, सबको हिला देने वाला या फिर देश प्रदेश में हड़कंप मचाने वाले किसी घटनाक्रम का पूर्वानुमान व्यक्त किया गया है। मिथिलेश ठाकुर को चुनाव आयोग भेज सकता है नोटिस। भारत निर्वाचन आयोग लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यावन के उल्लंघन मामले में पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर को नोटिस भेज सकता है। बताया जाता है कि आयोग गढ़वा के उपायुक्त द्वारा भेजी गई रिपोर्ट से संतुष्ट नहीं है। अब अगली कड़ी में आयोग मंत्री को इस मामले में नोटिस भेजने की तैयारी कर रहा है। मंत्री के खिलाफ भारत निर्वाचन आयोग की शिकायत की गई है कि उनके द्वारा 2019 के विधानसभा चुनाव में अपने नामांकन फॉर्म में दिए गए ब्यौरा के अनुसार वे मेसर्स सत्यम बिल्डर्स पश्चिमी सिंहभूम के पार्टनर हैं। यह कंपनी सरकारी ठेका लेने का काम करती है।
तेज आंधी में जड़ से उखड़ गया बांस, चार बच्चों की मौत। Jharkhand के गढ़वा थाना क्षेत्र के बरवाडीह गांव में रविवार की दोपहर में तेज आंधी ने चार बच्चों की जान ले ली है। चारों बच्चे एक ही गांव के बताए जा रहे हैं। वे सभी गांव के एक पोखर में मछली मारने गए थे। आंधी चलने के साथ बारिश शुरू हो गई। इस बीच लोग पोखर से निकलकर बांस के बखार के नीचे बैठे हुए थे। आंधी में बांस का बखार जड़ सहित उखड़कर पलट गया। इसके नीचे चारों बच्चे दब गए। चारों बच्चों की मौके पर ही जान चली गई। बांस के नीचे दबे बच्चों को जेसीबी से निकालने की कवायद जारी है। धन्यवाद।